हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बीएड कोर्स के number one channel mission one में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे लर्निंग यानी कि अधिगम, उसको हम लोग हिंदी में सीखना भी कहते हैं। ये subject learning of teaching BEd course के जो है उससे पूछता है कि अधिगम क्या होता है, उनके बारे में समझाएं। अधिगम का अर्थ, परिभाषा है, इनके प्रकृति और विशेषताओं को आज हम लोग लाए हैं। और जो दोस्त मेरे इस चैनल पर नए हैं सभी वो सभी जो है सब्सक्राइब मेरे चैनल को करें, क्योंकि इसी चैनल में जो है बीएड के टॉपिकों को बहुत ही आसान और सरल भाषा में समझाया जाता है। यदि आप लोग को बीएड के किसी टॉपिक टॉपिक का आपको pdf चाहिए, किसी कोर्स का या सब्जेक्ट का जो है pdf चाहिए, तो आप लोग जो है इस नंबर पर वाट्सअप कर सकते हैं, जिसमें आप लोग को जो है बीएड के टॉपिकों का pdf जो है प्राप्त होगा। ठीक है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं अधिगम लर्निंग। ठीक है, ये टीचिंग ऑफ लर्निंग का जो है कोर्स का एक टॉपिक लाए हैं जिसका नाम है अधिगम यानी लर्निंग, इसको हिंदी में हम लोग सीखना भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए समझते हैं कि लर्निंग क्या होता है। ठीक है, अधिगम क्या होता है। तो सबसे पहले अधिगम, इसको हम लोग इंग्लिश में लर्निंग यानी कि सीखना भी कहते हैं। ठीक है, इसका मीनिंग हम लोग देखते हैं कि मीनिंग क्या होता है, यानी अर्थ क्या होता है इसका। अधिगम को अंग्रेजी में लर्निंग कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है सीखना। ठीक है, इस प्रकार सीखना एक प्रक्रिया है, सीखना एक क्या प्रोसेस है। ठीक है, जिसके फलस्वरूप व्यवहार में परिवर्तन वो परिमार्जन करना होता है। जो हम अपने व्यवहार में परिवर्तन करते हैं या उसमें कुछ जो परिवर्जन करते हैं, जो उसमें हम अर्जित करते हैं, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सीखना कहते हैं। ठीक है, अपने व्यवहार में किया गया परिवर्तन और परिमार्जन को ही हम लोग क्या कहते हैं, सीखना कहते हैं। और ये व्यवहार में परिवर्तन एवं वो परिमार्जन अनुभव, व्यवहारों, आदतों, ज्ञान, अभिवृत्तियों, प्रशिक्षण के द्वारा होता है। अपने हम अपने जो व्यवहार में जो परिवर्तन करते हैं या परिमार्जन जो करते हैं वो आप अनुभवों के द्वारा भी करते हैं, व्यवहार में व्यवहारों के द्वारा करते हैं, आदतों के द्वारा करते हैं, ज्ञान में के द्वारा करते हैं, अभिवृत्तियों और प्रशिक्षण के द्वारा जो है हम अपने में जो व्यवहार में परिवर्तन वो परिमार्जन करते हैं, वो उसी को हम लोग सीखना कहते हैं। जैसे हम बाहरी वातावरण से कुछ सीख रहे हैं, ठीक है, या किसी चीज़ से अनुभव करके हम सीख रहे हैं, या व्यवहार में जो परिवर्तन कर रहे हैं वही मेरा क्या कहलाता है, सीखना कहलाता है। बच्चे जन्म के बाद माँ यानी परिवार, विद्यालय, समाज, परि पर्यावरण, मित्रों के द्वारा सीखते हैं। बच्चे जब जन्म लेते हैं तो उसके जो है सबसे पहले वो अपने परिवार यानी माँ से सीखते हैं, फिर विद्यालय से सीखते हैं, जैसे जैसे वो बड़ा होता है फिर विद्यालय से सीखते हैं, फिर वो समाज से सीखते हैं, फिर वो पर्यावरण से सीखते हैं, फिर वो अपने मित्रों से जो है समूह में रहकर जो है वो सीखते हैं। तो इस प्रकार जो है अपन जो हम अपने बाहरी आसपास के वातावरण से जो हम सीखते हैं वही मेरा क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है, यानी लर्निंग कहलाता है। ठीक है, आगे देखते हैं, अधिगम एक कार्मिक प्रक्रिया। अधिगम एक क्या है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है। कार्मिक मतलब लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। जन्म से लेकर आप मृत्यु तक जब जब तक आप जीवित रहते हैं कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। तो जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली एक लर्निंग एक प्रोसेस यानी कार्मिक प्रक्रिया है जो जीवन प्रयत्न चलती रहती है। जब तक आप जीवित हैं तब तक जो है आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। जब से आप जन्म लेते हैं तब तक मृत्यु तक फलस्वरूप जो है आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। इसलिए अधिगम को एक जीवन प्रयत्न प्रक्रिया कहा गया है। सीखना अस्थायी एवं अस्थायी दोनों रूप से होता है। सीखने की प्रक्रिया जो होती है वो अस्थायी और अस्थायी। अस्थायी का मतलब वैसी प्रक्रिया जो मस्तिष्क में एक बार बैठ जाता है तो हम फिर कभी फिर हम उसको कभी भूलते नहीं है, तो वो अस्थायी सीखना होते हैं। और अस्थायी सीखना वैसे होते हैं जो हम दिन भर में बहुत सारी एक्टिविटी करते हैं जो हम कभी भूल जाते हैं उन सभी चीज़ों को, तो वो मेरा जो अस्थायी सीखना कहलाता है। तो सीखने की प्रक्रिया एक अस्थायी भी होता है और एक अस्थायी भी होता है। सीखने अस्थायी जो होता है वो परमानेंट होता है, हमारे हमेशा के लिए हम लोग को याद रहता है, लेकिन अस्थायी जो होता है वो कुछ समय के लिए याद रहता है, फिर हम उसको समय समय के बाद जो है उनको फिर क्या होते हैं, भूल जाते हैं। तो इस प्रकार जो है सीखने की प्रक्रिया जो होती है, सीखना जो होता है एक अस्थायी भी होता है और एक अस्थायी दोनों होता है। अस्थायी सीखना चेतन और अचेतन मन में हो सकता है। अस्थायी जो होता है वो चेतन मन में, मन मस्तिष्क में हो सकता है, ठीक है। जहाँ चेतन में संवेदी अंग जैसे आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा, वहीं अचेतन आयु के बढ़ने के साथ साथ सीखता है। कुछ हम चीज़ों को अपने अनुभवों की मदद से, जैसे आँख की चीज़, कोई चीज़ को देख लेते हैं तो वहाँ से सीखते हैं, नाक की मदद से किसी चीज़ को सूंघ के सीखते हैं, कान की मदद से सुन के सीखते हैं, जीभ मतलब त्वचा की मदद से और जीभ चख के या त्वचा की मदद से अनुभव करके हम लोग उसको सीखते हैं। तो इसका मतलब चेतन में आ जाएगा ये सभी संवेदी अंग आ जाएंगे, और अचेतन में आ जाता है आपका आयु के बढ़ने के साथ साथ जो है, जो हम अपने उम्र के अनुभव के साथ साथ जो अनुभव प्राप्त करते हैं उन्हें सीखना कहते हैं। तो अस्थायी सीखना जो होता है वो चेतन और अचेतन के द्वारा सीखा जाता है। बच्चे अभ्यास एवं अनुभवों के फलस्वरूप सीखते हैं। जो भी बच्चे होते हैं वो अभ्यास करते हैं और अनुभवों के द्वारा जो है सीखते हैं, जिसका उद्देश्य बालक के समायोजन से होता है कि बालक उसके अनुसार जो है एडजस्टमेंट कर ले, अभ्यास के अनुसार या अनुभव के अनुसार उसमें क्या करना चाहिए, एडजस्टमेंट कर लेगा, तो वही जो है बालक का क्या कहलाता है, सीखना कहलाता है, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं, इसको आप ऐसे याद रखेंगे कि अधिगम का मतलब होता है सीखना, अधिगम का मतलब क्या होता है, सीखना, और सीखना का मतलब हुआ व्यवहार में परिवर्तन और परिमार्जन करना ही क्या कहलाता है, सीखना कहलाता है, ठीक है। अब व्यवहार में परिमार परिवर्तन वो परिमार्जन करना जो है दो रूप से होता है, एक होता है अस्थायी, एक होता है अस्थायी, ठीक है। तो अस्थायी में आ जाएगा चेतन और दूसरा हो जाएगा अचेतन। तो चेतन में चेतन में आ जाएगा ज्ञानेंद्रियों के द्वारा। ज्ञानेंद्रियों में कौन कौन आते हैं, आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा, ये सभी के द्वारा जो है हम अस्थायी रूप से चेतन के द्वारा सीखते हैं। और अचेतन में आ जाएगा अभ्यास के द्वारा, यानी पेशीय अंगों के द्वारा हम हमने उम्र के बढ़ने के साथ साथ मांसपेशियों के कार्य करने के फलस्वरूप जो सीखते हैं वो मेरा अचेतन में आ जाएगा, ठीक है। और अस्थायी सीखना में जो हो जाएगा वो हो जाएगा परिवार, विद्यालय, समाज, पर्यावरण, मित्रगणों के द्वारा जो हम सीखते हैं वो अस्थायी रूप से सीखते हैं, ठीक है। फिर वो समय समय पर हम जो है भूल जाते हैं फिर। तो इस प्रकार जो है सीखना, अधिगम का मतलब सीखना होता है, सीखने का मतलब व्यवहार में परिवर्तन, वो परिमार्जन करना ही सीखना कहलाता है। तो इस तरह से दो प्रकार के सीखना हुआ, एक अस्थायी और एक अस्थायी। अस्थायी में चेतन और अचेतन, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। फिर आगे है कॉन्सेप्ट ऑफ लर्निंग। लर्निंग में क्या कॉन्सेप्ट है इसमें हम समझते हैं और इसको अच्छे से। अधिगम किसी स्थिति के प्रति सक्रिय प्रतिक्रिया है। हम किसी चीज़ों के प्रति अगर रिस्पॉन्स देते हैं, प्रतिक्रिया देते हैं, वही मेरा क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। जैसे एक बालक जब जलती हुई मोमबत्ती की लौ को छूने से जल जाता है तो बालक दूसरी बार जलती हुई मोमबत्ती से दूर रहता है। जब बालक किसी भी जलती हुई मोमबत्ती से को हाथ में से छूने से अगर वो जल जाता है तो उन्हें अनुभव हो जाता है कि इन चीज़ों को छूने से जल हाथ जल सकता है। तो बालक जो है दूसरी बार जलती हुई मोमबत्ती से दूर रहता है, उन्हें अनुभव हो जाता है कि लोह के छूने से हाथ जल जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार सीखने की प्रक्रिया प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से हो सकती है। इस प्रकार बालक जो है एक तो वो अनुभव जो हम सीधे रूप से सीखते हैं वो प्रत्यक्ष हो गया, जो अनुभव के द्वारा सीखते हैं वो अप्रत्यक्ष रूप से। तो बालक जो है इस प्रकार एक प्रत्यक्ष रूप से भी सीख सकता है और अप्रत्यक्ष रूप से भी सीख सकता है। ठीक है, अनुभव से प्राप्त ज्ञान को मस्तिष्क में बढ़ाया जाता है। अधिगम पूर्व अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन को कहा जाता है। अतः अधिगम ही शिक्षा है जो जीवन सदा चलती रहती है। अधिगम एक प्रकार की शिक्षा है जो जो जीवन प्रयत्न जो है क्या करती रहती है, चलती रहती है। तो वो अनुभव के द्वारा भी सीखता है और व्यवहार में परिवर्तन करके भी सीखता है। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे इसकी परिभाषाएं। अधिगम की परिभाषाएं जो है कुछ मनोवैज्ञानिकों ने दी है। पहला है गेट्स के अनुसार अनुभव और प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाना ही अधिगम कहलाता है। अनुभव और प्रशिक्षण के द्वारा जो हम एक्सपीरियंस और ट्रेनिंग के द्वारा जो हम अपने व्यवहार में परिवर्तन लाते हैं वही मेरा क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। ये बात कहती है गेट्स के अनुसार। गिलफोर्ड ने क्या कहा था कि व्यवहार के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन लाना ही अधिगम कहलाता है। गिलफोर्ड ने कहा था व्यवहार के द्वारा व्यवहार में क्या क्या परिवर्तन गिलफोर्ड कहलाता है। ठीक है, फिर उसके बाद आया था करो एवं करो के अनुसार। करो एवं करो ने यह कहा था अधिगम आदतों, ज्ञान एवं अभिवृत्तियों के अर्जन को अधिगम कहते हैं। जो हम अधिगम के द्वारा आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का जो हम अर्जन करते हैं वही क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। वुडवर्थ ने कहा था व्यक्ति का विकास ही अधिगम है। जो व्यक्ति विकास करता है वो क्या करता है, अधिगम कहलाता है, क्योंकि सीखने के फलस्वरूप उनमें विकास होता है। स्किनर महोदय ने कहा था, स्किनर ने कहा था कि सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। एक प्रकार से सीखना जो है उत्तरोत्तर सामंजस्य यानी कि एक दूसरे के साथ जो सामंजस्य स्थापित करने के फलस्वरूप जो है जो हम सीखते हैं वही बात जो है स्किनर ने कही थी, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की एक प्रक्रिया है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग जो है कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने देखें कि अधिगम की जो है परिभाषाएं जो है कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने इस प्रकार दी है। अब हम लोग बात करेंगे nature of learning यानी सीखने की प्रकृति। पहला है अधिगम संपूर्ण जीवन चलता है। अधिगम जो होता है एक संपूर्ण जीवन चलने वाली प्रक्रिया है, यह आजीवन चलती है। व्यक्ति अपने जन्म से के समय से मृत्यु तक कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। ठीक है, फिर दूसरा है अधिगम सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकता है। अधिगम जो हम हम दोनों रूप से सीख सकते हैं, एक पॉजिटिविटी के रूप में भी सीख सकते हैं और नेगेटिविटी की चीज़ों को भी सीख सकते हैं। तो सीखने की प्रक्रिया सकारात्मक भी हो सकती है और नकारात्मक दोनों हो सकती है। सीखा हुआ ज्ञान सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकता है। सीखने में आपने आप अच्छे अच्छे ज्ञान को सकारात्मक एवं गलत ज्ञान को नकारात्मक रूप से सीख सकते हैं। ठीक है, तो सीखने की प्रक्रिया जो है दोनों रूपों से हो सकती है। एक सकारात्मक रूप से यानी अच्छे चीज़ों को भी हम सीख सकते हैं, सीखते हैं और गलत चीज़ों को भी सीखते हैं। तो सीखने की प्रक्रिया दोनों रूप से होती है। ठीक है, तीसरा है अधिगम में स्थानांतरण स्थानांतरण संभव है।
इसमें क्या है, किसी एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान दूसरी परिस्थिति में प्रयोग में लाया जा सकता है। जो हम पहले पूर्व में जो सीखी हुई ज्ञान होती है उसका हम जो प्रयोग करते हैं नए ज्ञान में, तो वो जो है अधिगम का स्थानांतरण करते हैं। जैसे छोटा बच्चा जो है चार पैर वाले जितनी भी चीज़ों को देखता है तो उन सभी चीज़ों को वो बिल्ली बिल्ली कहता है, तो वो जो है जैसे कुत्ते को देख लेता है तो उसको भी वो बिल्ली कहता है। तो इसका मतलब पूर्व में जो सीखा था वो बिल्ली, उसी चीज़ों को वो अनुभव के, के फलस्वरूप जो है सभी चीज़ों को उस नाम से व्यक्त करता है। तो अधिगम जो है स्थानांतरण कभी होता है। अधिगम का जो स्थानांतरण का मतलब हुआ जो हम पूर्व में सीखे थे उन ज्ञान को अभी के ज्ञान में जो हम जोड़ते हैं तो वही कहलाता है अधिगम का स्थानांतरण। ये संभव है, इसी प्रक्रिया को अधिगम स्थानांतरण कहा जाता है। ठीक है, फिर चौथा नंबर है नेचर कि अधिगम वंशानुक्रम एवं पर्यावरण दोनों पर निर्भर करता है। अधिगम जो एक वंशानुक्रम जेनेटिक एवं पर्यावरण इन्वायरमेंटल पर भी निर्भर करता है कि इन्वायरमेंट कैसा है, जेनेटिक गुण कैसा है, इन पर भी निर्भर करता है। व्यक्ति के सीखने में वंशानुक्रम एवं पर्यावरण का अधिक महत्व होता है। ठीक है, कि जिन परिवार में रहन सहन अच्छे होते हैं वहाँ का पर्यावरण अच्छा रहता है तो वहाँ बच्चे जो है तेज़ी से सीख जाते हैं। जिन परिवारों का जो है रहन सहन अच्छा नहीं होता, वहाँ का माहौल ठीक नहीं रहता है, तो वहाँ का पर्यावरण दूषित रूप से होता है, तो वहाँ पे जो है बच्चे जो है गलत चीज़ों को सीख लेते हैं और वो अधिगम जो है उनका नहीं होने पाता है। तो व्यक्ति वंशानुकरण गुण के साथ जन्म लेता है तो वो पर्यावरण के साथ भी सीखता है। अगर कोई व्यक्ति जो अपने वंशानुगुण गुण के साथ जो है जन्म लेते हैं तो वो तेज़ी से सीख जाते हैं। तो ऐसे बच्चे को हम लोग प्रतिभाशाली बालक कहते हैं और वो पर्यावरण के साथ भी जो है सीखते हैं। तो इस प्रकार जो है अधिगम अनु वंशानुक्रम और पर्यावरण के द्वारा दोनों के द्वारा सीखते हैं। माता पिता का गुण जब बच्चों में आ जाता है तो जो यदि माता पिता अगर तेज बुद्धि के हैं तो बच्चे भी तेज बुद्धि के होते हैं, तो वो जो है वंशानुक्रम क्रम के द्वारा सीखा गया। ठीक है, नेक्स्ट है पांचवा नंबर, अधिगम से व्यवहार में परिवर्तन होता है। अधिगम से जो है क्या होता है, व्यवहार में परिवर्तन होता है। ठीक है, जब बच्चे सीखते हैं कि उसके व्यवहार में परिवर्तन होता है, क्योंकि सीखने में व्यवहार में परिवर्तन होता है। ठीक है, फिर छः नंबर में अधिगम सार्वभौमिक और निरंतर प्रक्रिया। अधिगम जो होता है वो सार्वभौमिक होता है। अधिगम की प्रक्रिया सार्वभौमिक और निरंतर चलती रहती है, जिसमें बच्चों को अधिगम होती है। लगातार बच्चे जो है सभी एक पक्षों का विकास करते हैं अधिगम के फलस्वरूप, है ना, शारीरिक पक्ष, मानसिक पक्ष, सामाजिक पक्ष, इन सभी चीज़ों का विकास होता है और ये एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग देखें लगभग छः पॉइंट को देखें अधिगम की प्रकृति, है ना, नेचर ऑफ लर्निंग, इसमें पढ़ा था। अधिगम जो है संपूर्ण जीवन चलता है। दूसरा अधिगम सकारात्मक और नकारात्मक दोनों होता है। तीसरा अधिगम में स्थानांतरण संभव होता है। चौथा में अधिगम वंशानुक्रम एवं पर्यावरण दोनों पर निर्भर करता है। पांचवा में अधिगम से व्यवहार में परिवर्तन होता है। छठा में देखें अधिगम सार्वभौमिक एवं निरंतर प्रक्रिया होता है। तो ये हम लोग सीखने की प्रकृति को देखें। अब हम लोग बात करेंगे अधिगम की विशेषताएं, यानी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लर्निंग। अधिगम की क्या विशेषता है? तो पहला विशेषता अधिगम परिवर्तन होता है। अधिगम जो होता है परिवर्तनशील होता है। व्यक्ति अपने और दूसरों के अनुभवों से सीखकर अपने व्यवहार, विचारों, इच्छाओं और भावनाओं आदि में क्या करता है, वो परिवर्तन करता है। तो अधिगम क्या होता है, एक परिवर्तनशील होता है। जो हम सीखते हैं डेली वो हमें क्या होता है, परिवर्तन होता है। ठीक है, नेक्स्ट है अधिगम विकास है। अधिगम एक प्रकार का क्या विकास है, जो हम सीखते हैं उससे मेरे मस्तिष्क में जो है विकास होती है। व्यक्ति प्रत्येक दिन कुछ ना कुछ सीखते रहता है उनका शारीरिक एवं मानसिक विकास होता है, ठीक है। तीसरा नंबर में सीखना उद्देश्यपूर्ण होता है। सीखने में उद्देश्य जितना अधिक प्रबल होता है, सीखने की क्रिया उतनी ही अधिक तीव्र होती है। मेरे सीखने की प्रक्रिया जितनी उद्देश्य होगा, हम जितनी मेरे अंदर इच्छाएं होगी, जितने मेरे उद्देश्य होंगे कि हम ये ये चीज़ों को सीखना है, तो उनके उनमें जो अधिगम की प्रक्रिया तेज़ी से होगी और वो जो है सीखने में क्या होंगे, अधिक तीव्र गति से वो सीखेंगे, ठीक है। चौथा नंबर में है विशेषता कि सीखना एक नया कार्य करना है। सीखना एक क्या है, नया कार्य करना है। सीखना एक प्रकार का नया कार्य करना होता है। सीखना नया कार्य तभी होता है जब वो कार्य फिर किया जाए और दूसरों के कार्यों में प्रकट हो। जब कोई कार्य को हम दूसरों के सामने में प्रकट करते हैं तो वो जो है सीखना एक नया कार्य कहलाता है, ठीक है। पांचवा नंबर में सीखना सक्रिय है। सीखना एक क्या है, एक्टिव प्रोसेस है। सक्रिय सीखना ही वास्तविक सीखना है। जो हम सक्रिय रूप से सीखते हैं तो वो ही वह कहलाता है सक्रिय सीखना कहलाता है। बालक तभी कुछ सीखता है जब वो स्वयं सीखने की प्रक्रिया में भाग लेता है। जब हम किसी भी चीज़ों को अपने रूप से पूर्ण रूप से जो उसमें भाग लेते हैं, है ना, शारीरिक रूप से पूरे तरह से, मानसिक रूप से पूरे तरह से उसको हम सीखते हैं, तो वो प्रक्रिया जो है एक एक्टिव प्रक्रिया कहलाती है, सीखने की प्रक्रिया कहती है। उसमें बच्चे तेज़ी से सीखते हैं। तो सीखना एक क्या है, एक्टिव प्रोसेस है, यानी सक्रिय प्रक्रिया है, ठीक है। नेक्स्ट छः नंबर में है सीखना खोज है। सीखना एक प्रकार का क्या है, खोज है। वास्तविक सीखना किसी बात की खोज करना है। इस प्रकार के सीखने में व्यक्ति विभिन्न प्रकार के प्रयास करके स्वयं एक परिणाम पर पहुंचता है। स्वयं एक परिणाम पर पहुंचता है कि बच्चे, बच्चे जो है विभिन्न प्रकार के प्रयास करते हैं, कई सारे अभ्यास करते हैं, नई नई चीज़ों को अन्वेषण करते हैं और स्वयं जो है उस परिणाम की ओर पहुँचते हैं। तो वो सीखना जो एक प्रकार का क्या कहलाता है, खोज कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट सातवां नंबर में सीखना वातावरण की एक उपज है। सीखना क्या है, वातावरण की एक उपज है, जिसके फलस्वरूप जो है कुछ ना कुछ नई चीज़ों को हम सीखते रहते हैं। बालक जिस वातावरण में रहता है वैसे ही बातों को सीखता है। इस विद्यालय इतना उपयुक्त प्रभावशाली वातावरण बनाता है कि बालक अधिक से अधिक अच्छी बातों को सीख सकता है। हम जिस तरह का माहौल बनाएंगे बच्चे जो उसी तरह की चीज़ों को सीखेंगे और उन उन्हीं उन्हीं के तरह के जो है वो क्या करेंगे, उपज कर उपज करेंगे। उपज का मतलब हुआ यहाँ पे नई नई चीज़ों का वो अन्वेषण करना, नई नई चीज़ों को सीखना, ठीक है। और आठवां नंबर है, लास्ट है कि सीखना अनुकूलन होता है। सीखना क्या होता है, अनुकूलन होता है। सीखना वातावरण से अनुकूलन, वातावरण से अनुकूलन करने के लिए आवश्यक होता है। सीख कर ही व्यक्ति नई ज्ञान, नई परिस्थितियों से अपना अनुकूलन बना लेता है। तो सीखना जो है क्या था, अनुकूलन था, एक जो है एडेप्टेशन था। तो यहाँ पे हम लोग देखें सीखने के जो है कई सारी चीज़ों को देखें। सीखना क्या होता है, सीखना एक व्यवहार में किया गया परिवर्तन एवं परिमार्जन ही क्या कहलाता है, सीखना कहलाता है, ठीक है दोस्तों। इसी तरह मेरे चैनल पर बने हैं। आज हम लोग सीखने के सीखना यानी अधिगम यानी लर्निंग को हम लोग सीखें। फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक यानी अधिगम के प्रकार को लाएंगे, यानी काइंड्स ऑफ लर्निंग को लाएंगे। फिर हम लोग नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।